Hey guys, welcome back to my channel. This is Akanksha Rawat and the topic that we are going to study today is formulation of competitive strategies. And इसके अंदर जो हम टॉपिक पढ़ने वाले हैं वो है Porter's generic strategies. So first thing is competitive strategies होती क्या है? Competitive strategies के थ्रू आप मार्केट में कॉम्पिटिटिव एडवांटेज लेने की कोशिश करते हैं। एंड अब नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज क्या है? कॉम्पिटिटिव एडवांटेज मीन्स आप अपने कॉम्पिटिटर्स से higher amount of profit earn करने की कोशिश करते हैं मार्केट प्लेस पे। Second question is how to gain a competitive advantage. आप ये कॉम्पिटिटिव एडवांटेज कैसे गेन कर सकते हैं? सो, इसमें हमें टू डायमेंशंस को ध्यान में रखना होता है। फर्स्ट वन इज़ कि आप जो आपकी स्ट्रैटेजी है वो किस स्कोप में काम करने वाली है। आप लोग एक ब्रॉडर सेगमेंट ऑफ मार्केट को टारगेट करने वाले हैं या फिर नैरो सेगमेंट को टारगेट करने वाले हैं। And second question is source of competitive advantage, means आप लोग कैसे अपने मार्केट को कैप्चर करने के लिए आप स्ट्रैटेजी बनाने वाले हैं, कौन-कौन सी स्ट्रैटेजीज आप लोग अपना सकते हैं। First is differentiation, second one is cost leadership. Cost leadership में आप क्या करते हैं, आप लोग जो भी लोएस्ट प्राइस है उसमें अपने प्रोडक्ट्स को ऑफर करते हैं मार्केट में विथ अ गुड क्वालिटी। आप क्वालिटी भी डिटोरिएट नहीं कर सकते क्योंकि इससे क्या होगा कि कस्टमर्स आपके प्रोडक्ट को नहीं खरीदेंगे। सेकेंड थिंग इज डिफ्रेंशिएशन. इसमें आप क्या करते हैं, कुछ यूनिक फीचर्स, क्वालिटीज़ एंड कुछ ड्यूरेबिलिटी या फिर रिलायबिलिटी के केसेस में अपने आप को कस्टमर के माइंड्स में पोजीशन करने की कोशिश करते हैं। ठीक है, so now let's start with Porter's generic strategies. Porter की जेनरिक स्ट्रैटेजीज में आप लोग देख सकते हैं जो चीज़ हमने अभी पढ़ी, एक ब्रॉडर मार्केट है एंड नैरो मार्केट है। ब्रॉडर मार्केट के लिए कौन-कौन सी स्ट्रैटेजीज आप अपना सकते हैं? First one is cost leadership, second is differentiation leadership. And narrow market, अगर आप नैरो मार्केट में डील करें तो आप जो दो स्ट्रैटेजीज अपना सकते हैं वो है cost focus and differentiation focus. Second is in four strategies में आप लोग चूज कर सकते हैं टू बीट द कंपटीशन। आप मार्केट में कंपटीशन को बीट करने के लिए इन फोर स्ट्रैटेजीज में से कुछ भी एक चूज कर सकते हैं। Next is cost leadership. Cost leadership में आप करते क्या हैं, यहाँ पे आपके पास दो ऑप्शंस हैं। आपको क्या करना होता है, फर्स्टली तो आप मार्केट की बात करते हैं, यहाँ पे हम ब्रॉडर मार्केट को टारगेट कर रहे होते हैं, मींस डिमांड बहुत ज़्यादा है एंड जो भी प्राइस आप ऑफर कर रहे हैं वो क्या है, लोवेस्ट इन द मार्केट है। तो इसमें आप क्या कर सकते हैं, आप अपनी कॉस्ट को कम से कम एज लो एज पॉसिबल रखने की कोशिश कर सकते हैं। एंड इसके अलावा आप इंश्योर करते हैं कि आप जो भी मार्केट शेयर को आप टारगेट कर रहे हैं वो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो। आप लोग यहाँ पे क्या करते हैं, कॉस्ट को कट करके जो भी आपका नंबर ऑफ सेल सेल्स है उसको इंक्रीज़ करने की कोशिश करते हैं। फॉर एग्जांपल माइक्रोमैक्स का एग्जाम्पल ले सकते हैं जो 2013-14 में काफ़ी एक बड़ा ब्रांड बन चुका था। माइक्रोमैक्स क्या था कि काफ़ी कम प्राइस पे अपने प्रोडक्ट्स को अवेलेबल कराता था एंड जो भी वो फीचर्स अवेलेबल कराता था वो किसी भी नॉर्मल फ़ोन में ऑलरेडी होते थे। मीन्स किसी भी नॉर्मल फ़ोन में जो फीचर्स होते थे वही माइक्रोमैक्स में भी आपको देखने को मिल सकते हैं, बट वो क्या था, उसका प्राइस बहुत ही कम होता था। एंड अभी का अगर, अगर आप एग्जाम्पल देखते हैं तो एम आई का एग्जाम्पल आप ले सकते हैं। यहाँ पे एम आई का फ़ोन्स काफ़ी कम रेंज में आपको अवेलेबल हो जाता है एंड जो भी फीचर्स हैं, की फीचर्स या फिर जो भी इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं वो आपको उसमें प्रोवाइड होते हैं। इसमें कंपनी क्या करती है, ज़रूरी नहीं है कि कंपनी अपने प्रॉफिट को ख़त्म कर रही है एंड जो भी जिस कॉस्ट पे वो फ़ोन को बना रही है या फिर कोई भी चीज़ प्रोडक्ट बना रही है उसी प्राइस में आपको मार्केट में अवेलेबल करा दे रही है, ऐसा बिल्कुल नहीं है। इसमें क्या करती है कंपनीज कि अपने प्रॉफिट को तो वो उतना ही रखती हैं, बट जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है उसको कम करने की कोशिश करती है एंड वो जो कमी होती है उस कमी से वो अपना प्रॉफिट पूरा कर लेती है। फॉर एग्जांपल अगर आपका प्रोडक्ट आपको हंड्रेड रुपीज़ में अवेलेबल हो रहा है तो एटी रुपीज़ उसकी मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है एंड ट्वेंटी रुपीज़ उसका प्रॉफिट है। तो कंपनी क्या करती है, ट्वेंटी रुपीज़ को वैसे ही रखेगी, लेकिन जो मैन्युफैक्चरिंग कॉस्ट है एट्टी रुपीज़ वो उसको कम करके सिक्सटी में ले आती है। तो सिक्सटी प्लस ट्वेंटी आपको एटी रुपीज़ में प्रोडक्ट अवेलेबल हो जाता है। तो आप लोग क्या कोई भी हंड्रेड रुपीज़ के प्रोडक्ट के लिए नहीं जाके या उससे हायर प्राइस के प्रोडक्ट के लिए नहीं जाके आप लोग किस प्रोडक्ट पे जाते हैं जो कि आपको एट्टी रुपीज़ में अवेलेबल है। तो ये स्ट्रैटेजी माइक्रोमैक्स ने या फिर एम आई ने अभी के टाइम पे अडॉप्ट करी हुई है। सेकेंड is differentiation. इसमें आप क्या करते हैं, आप एक ब्रॉड मार्केट को ही टारगेट कर रहे हैं पहले वाले की तरह, ठीक है, लेकिन आपका जो भी प्रोडक्ट है या सर्विस है उसके पास एक कुछ यूनिक फीचर्स हैं जिसके थ्रू आप अपने कंपटीशन को बीट करने में हेल्प ले सकते हैं। तो इसमें क्या है कि आप अपने जो भी प्रोडक्ट है उसको काफ़ी अट्रैक्टिव बनाते हैं थ्रू जो भी आपने रिसर्च एंड डेवलपमेंट में इन्वेस्टमेंट करते हैं, इनोवेशन में आप इन्वेस्टमेंट करते हैं एंड आप एक हाई क्वालिटी प्रोडक्ट डिलीवर करने की कोशिश करते हैं। यहाँ पे कॉस्ट का कुछ वो नहीं होता है, यहाँ पे कॉस्ट काफ़ी हाई रहती है चीज़ों की, प्रोडक्ट्स की। इसमें आप एग्जांपल लेते हैं एप्पल का। एप्पल की क्या कुछ फीचर्स हैं जो कि क्या है उसको बहुत ज़्यादा यूनिक बनाती हैं बाकी प्रोडक्ट से, बाकी सारे मोबाइल फ़ोन से या फिर बाकी जो भी चीज़ों में एप्पल डील करता है उन प्रोडक्ट से काफ़ी अलग बनाती है। एंड उसकी जो भी की फीचर्स हैं वो क्या हो सकते हैं कि वो काफ़ी इनोवेटिव प्रोडक्ट है, उसमें इंटेलिजेंस वाले आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का काफ़ी ज़्यादा अच्छे तरीके से यूज़ होता है। और क्या हो सकता है कि उसमें आप लोग जो आफ्टर सेल सर्विसेज हैं वो काफ़ी बहुत ज़्यादा अच्छी हैं बाकी कॉम्पिटिटर्स के से आप कंपेयर करें तो, ठीक है। और इसमें एक और चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट रहती है वो है इफ़ेक्टिव मार्केटिंग। आप अपने कस्टमर्स को एटलीस्ट उसके बेनिफिट्स को एक्सप्लेन करते हैं, आप अपने मार्केट जो भी आपके कस्टमर्स हैं उन तक इन्फॉर्मेशन पहुंचाते हैं कि आप लोग अपने प्रोडक्ट में ये फीचर्स लेके आ रहे हैं, तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर जाता है।
Next one is cost focus and differentiation focus. इसमें आप क्या करते हैं, किसी भी एक नीश मार्केट को या फिर एक फोकस्ड मार्केट को टारगेट करते हैं। Next one is cost focus. Cost focus में आपने देखा कि हम लोग फोकस्ड मार्केट में या फिर नीश मार्केट को टारगेट कर रहे हैं। इसमें आपका जो भी कस्टमर्स के नंबर है वो बहुत बड़ा नहीं रहता है, एक नीश मार्केट है, फोकस्ड एक स्पेसिफिक मार्केट है, छोटा सा सेगमेंट है जिसको आप टारगेट कर रहे हैं। नेक्स्ट थिंग क्या हो जाती है कि आप लोग उन कस्टमर्स को ढूंढते हैं या वो उन कस्टमर्स पे आपका फोकस रहता है जो कि पॉपुलर ब्रांड्स के ऑल्टरनेटिव्स ढूंढ रहे होते हैं, ठीक है। और इसी का नेक्स्ट है डिफ्रेंसिएशन। इसमें भी कुछ ऐसी ही चीज़ें होती हैं, बट इसमें जो यूनिक फीचर्स हैं आप वो देखना चाहते हैं। Cost focus and differentiation focus में आप जो एग्जांपल ले सकते हैं वो है वन प्लस, ठीक है। वन प्लस की कॉस्ट भी बहुत ज़्यादा एप्पल की जितनी हाई नहीं होती है, लेकिन वो क्या करता है, यूनिक फीचर्स लेके आया है मार्केट में एंड उसका एक अपना सेगमेंट है। Coming on to next slide, हम लोग देखते हैं कि ब्रॉड मार्केट में cost leadership and uniqueness means differentiation वाली स्ट्रैटेजी आप देख सकते हैं। एंड नैरो टारगेट में क्या है, focused cost and focused differentiation. Walmart का एग्जाम्पल लेते हैं कॉस्ट लीडरशिप में। वॉलमार्ट क्या करता है, बल्क में जो भी प्रोडक्ट एंड प्रोडक्ट्स हैं उनको बाय करता है एंड अपने कस्टमर्स को लो प्राइस पे अवेलेबल कराता है। इससे क्या होता है कि बाकी रिटेल आउटलेट्स का या फिर बाकी जो भी उसके कॉम्पिटिटर्स हैं उनका मार्केट में सर्वाइव कर पाना बहुत ही मुश्किल हो जाता है और सारे कस्टमर्स कहाँ पे वॉलमार्ट में ही शॉपिंग करना पसंद करते हैं। नेक्स्ट वन इज़ नॉर्डस्ट्रॉम। इसमें क्या है कि नॉर्डस्ट्रॉम डिफ्रेंशिएशन स्ट्रैटेजी को अपना रहा है एंड वो ऑफर कर रहा है designer merchandise and exceptional services provide कर रहे हैं, जिसमें कि वो हायर प्राइसेस भी कस्टमर्स से मांग सकता है। नैरो टारगेट में आप देख सकते हैं focused cost leadership and focused differentiation, जो कि क्या कर रहे हैं कि आपको बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स अवेलेबल नहीं करा रहे, बहुत कम प्रोडक्ट्स में डील करेंगे and unique prices, unique selling भी करते हैं। नेक्स्ट एग्जाम्पल हम लेने वाले हैं कोका कोला का, जिसने तीनों स्ट्रैटेजीज को अडॉप्ट किया हुआ है। First one is cost leadership. तो कॉस्ट लीडरशिप में क्या है कि कोका कोला ने अपने आप को मार्केट में पोजीशन किया है थ्रू इकोनॉमीज ऑफ स्केल, काफ़ी ज़्यादा स्केल में प्रोडक्शन करके, लार्ज स्केल प्रोडक्शन करके उसके थ्रू उसने अपनी कॉस्ट को बहुत कम करा है, ठीक है। Next one is research, development and promotion. Promotion के थ्रू भी उसने अपने आप को काफ़ी एक अच्छा ब्रांड बना के जो भी कस्टमर्स हैं उनके माइंड में पोजीशन किया हुआ है। नेक्स्ट इज़, इसके अलावा कौन कौन सी चीज़ें जिसने कोका कोला को कॉस्ट लीडरशिप अटेन करने में हेल्प करा है, वो है effective distribution network and manufacturing system.
Second is differentiation. Differentiation में आप देख सकते हैं कि कोका कोला की क्वालिटी क्या है, काफ़ी सुपीरियर मानी जाती है, हाई ब्रांड इमेज है एंड रिकॉग्निशन है, उसको लोग काफ़ी ज़्यादा पहचानते हैं, काफ़ी ज़्यादा अच्छे मार्केटिंग चैनल्स भी यूज़ कर रहे हैं उसने, ठीक है। एंड इसमें प्रमोशन पैकेजिंग भी काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल निभाती है कि आप उसकी बॉटल का आप शेप देख सकते हैं या फिर एक जो कि एक सिंबल बन चुका है। एंड बॉटल्स में जो चेंजेस आते हैं लोग उनको भी काफ़ी अच्छे तरीके से रिकॉग्नाइज करते हैं। लास्ट वन इज़ फोकस. तो कोका कोला ने अपने 230 ब्रांड्स को ग्लोबली लॉन्च किया है जो कि किसी स्पेसिफिक टारगेट ऑफ स्पेसिफिक लोगों को टारगेट करते हैं, ठीक है। एंड वो क्या है, एग्जाम्पल है Diet Coke and Coke Zero, जो कि वो लोग हैं जो कि स्वीट ड्रिंक्स नहीं पीना पसंद करते हैं या कैलोरीज नहीं कंज्यूम करना चाहते हैं, उनके लिए डाइट कोक ऑफर की हुई है। So thank you, that's all for now. I hope you like this video.